स्पाइस बॉक्स में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे paneer lasagna. इसके लिए हमें जो चीज़ें चाहिए वो हैं टोमेटो प्यूरी, प्याज लंबी कटी हुई, गाजर है कसी हुई, पनीर है, तीनों तरह के कैप्सिकम्स हैं, हरी प्याज है, बंद गोभी है, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स, चीज़ और बटर। सबसे पहले टोमेटो प्यूरी लेंगे पैन में। 6 से 7 टमाटर उबालकर उन्हें छीलकर उनकी प्यूरी बनाई थी। प्यूरी करते वक्त मैंने इसमें चीज़ क्यूब डाला था, तकरीबन 3 चीज़ क्यूब्स डाले थे। अब इसमें सारे मसाले ऐड करते हैं। धनिया जीरा पाउडर तकरीबन 1.5 चम्मच, ऑरिगेनो डालेंगे 1 चम्मच, मैक्सिकन मिक्स्ड हर्ब्स ये डालेंगे 1 चम्मच, बटर डालेंगे 1 से 1.5 चम्मच। इन सारे मसालों का टेस्ट इसमें आ जाए इसके बाद चिली फ्लेक्स डालेंगे। अब इसमें 1 चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे। ग्रेवी तैयार हो गई है। अभी इंडक्शन बंद करके हम तैयार करेंगे लज़ानिया। अभी बाउल को थोड़ा सा ग्रीजिंग करेंगे, थोड़ा सा बटर लेके। सबसे पहले बंद गोभी और कैप्सिकम का लेयर बनाएंगे। इसके ऊपर हरी प्याज डालेंगे। अभी 1 से 1.5 चम्मच भर कटी हुई प्याज बिछाएंगे। इसके ऊपर पनीर बिछाएंगे। पनीर की पतली पतली स्लाइसेस बना के रखी हैं। इसके ऊपर ये ग्रेवी डालेंगे। ये सारी प्रोसेस फिर से करेंगे। गाजर, हरी प्याज, इसमें कोई माप जैसा कुछ नहीं होता। अगर आपको वेजिटेबल ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। कैप्सिकम्स, प्याज, फिर से एक बार ग्रेवी। अब इस पर कसा हुआ चीज़ डालेंगे। अब इसके ऊपर ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स थोड़ा सा छिड़क देंगे। OTG pre heat करने रखा था जो अब गर्म हो गया है, तो अब इसको इसमें रखेंगे।
180 डिग्रीज पर 10 से 12 मिनट के लिए इसे पकाएंगे। तैयार है paneer lasagna, जिसे 12 से 13 मिनट के लिए हमने 180 डिग्रीज पर पकाया था। गर्मा गर्म और जिसे खाने में मज़ा आ जाए ऐसा मैक्सिकन ग्रेवी वाला paneer lasagna तैयार है।